हेलो गॉइज यह युनिवर्स जैसा हम आज देखते हैं पहले ऐसा नहीं था आज जितने भी पार्टिकल्स एटम्स हैं तो यह सभी बिग बैंक से आये हैं शुरुआत में यह प्यूरा युनिवर्स ज्वाजम गैलक्सी स्टार्स प्रेंट जितने भी यह सभी देखते हैं सब कुछ एक एक अटम जिने साइद में समा हुए थे जो बहुत इंस और फोर्ट था पर हमें कैसे पता चला कि बर्मांड कभी एक एक अटम जिने स्थार प् होगा जहां से इसकी स्वरात हुई है हमें पूरी तरह नहीं पता कि हमारी युनिवर्स का जर्म कैसे हुआ है कहानी जब से शुरू होती है जब हमारा बर्मान एक मार्बल जीतना छोटा था वन सेकंड के विलियंथ और ट्रियंथ और ट्रियंथ सेकंड में इस स्पेस ने सब्सक्राइब करना स्टार्ट कर दिया वो भी लाइट की स्पेड से भी तेज सेकंड के कुछ इसे बात यह मार्ज इतना बढ़ गया था यह अब भी एक्स्पेंट कर रहा था पंतु अभी भी कोई मैटर नहीं था सब कुछ एनरजी की फो में था बाद में यही एनरजी म में बदद गई इस इकल टू एम सी स्क्रेयर की एक्वेशन के उसार मास एनलजी कवर्टेबल है एक दूस्रे में शुरुआत में दो तरह के मैटर बने एक था मैटर दूसरा था एंटी मैटर जब एक दूसरे को खतम कर दे परन्थु मैटर शुरूद में एंटी मैटर से ज् एनर्जी डिलीज कर रहे थी इतनी एनर्जी होने कांट वेबोंड नहीं बना पा रहे थी वन सेकेंड के मिलियंद इस्से में अब हमारी युनिवर्शन एक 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 सोलर सिस्टम के आठ गुना साइज तक ग्रो हो चुका था देरे देरे युनिवर्श ठंडा होने लग गय इसके स्टम और है को बनाना स्टर्ट कर यारे था अब भी इलेक्टैम्स अत्र Infants ठेज मूग कर रहे थी इन hoping जो जूह है आप युनिवर्श और लोके व्हाने लग गवाई थी हम कुछ으면서 अब हो और dough knewर्श हो ब्रूद बहुत दूंद रहा था लाइट इन फर्स्ट मुविंग ट्रैप्ट हो चुकी थी अब देरे देरे युनिवर्स के एक्सपेंड होने कांड लेक्ट्रोन की स्पीड शलो होने लग गई थी इनकी स्पीड शलो होने कांड प्रोट्टोन नहीं ने खीच लिया था और फर्स्ट मुविंग थी और हाइडोजन और हीलियम का केवल नुक्लियाइजिस्ट कर रहा था अब लाइट ट्रैप्ट नहीं थी लेक्टरों की दूंद हट चुकी थी और हमारे टेलिवीजिन में जब सीलन नहीं होता और जो यह नोईज होती है इसका कुछ इसे हैं उस्टार्स बनना अरम बगो थी युनिवर्स में लाखों तारिफ बनना स्टार्ट हो गोए थे हमारे बर्मांट का अंत कैसे होगा यह जानेंगे नेक्ट पार्क में धन्यवाद जो अब इस वीडियो को एंड तक देख रहे हैं बाए